सपापार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उक्तम पटेल किसान नौजवान पटेल ग्यात्रा लेकर सुल्तानपुर पहुचे सुल्तानपुर पहुचे ही सपापूर्व विधायक अनूग संडा और सपापूर्व सांसत ताहीर खान वोपी वर्मा ने माला पहना कर नरेश उक्तम पटेल प्रदेश अध्यक्ष जी का जोरदा स्वागत किया सुल्तानपुर पोहसते ही सपा प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने बातपस सरकार पर निशाना साथते हुए मुख्यमंत्री योगिया अधितनात को बताया डिक्टेटरशिप फारा सियग सुल्तानपुर दौरी के दौरान विजेपी पर कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा कि पियम और सियम अपने विधाय को और सांसुदों की नहीं सुनते हैं इसलिए विजेपी जन प्रतिनिदी जनता से मूँ चुराती है गड़ा युक्त सडकों पर प्रदेश अधक्ष बोले सडकों का पैसा लूट ले गई योगी सरकार पुर्वांचल एक्सप्रस वे की गुर्वत्ता में कमी वस सडक धसने पर बोले गुर्वत्ता विहीन बनाए जा रही हैं सडके कहां सचाई दिखाने पर मीधिया पर दबाव बना रही विजेपिस सरकार पत्रकारों पर दर्च किये जा रहे फरजी मुकद में तो समाजवादी पार्टी विधान सभा सुल्दानपूर उत्तरपरदेश का निवाशी हूँ और यह जो है कारिकरम नरेश उत्तम पटेल जी का कारिकरम यहां पर होने वाला है और कुछी चड़ों में आ जाएंगे क्या कहते हैं समाजवादी पार्टी सरकार में जो भी विकास काम हुआ है वो तो भाजपा गॉर्मिंट ने उसको एकदम मिट्टी में मिला दिया है और रही बात नोजवान सोसित गरीब वन्चित इचला बैकवर्ट जितने भी हैं यह काम ताहिर भाई ने बाखुबी क्या कहते हैं निभाने का काम किया है जितना ओबर बिरिज है सडक सडके हैं यहां सडकों का इन्होंने जाल विछा दिया है तो हम लोग मानिये नरेश उत्तम पटेल जी से यही मांग करेंगे कि मिस्टर ताहिर खान को यहां से प्रत्यासी बनाया जाए और जादस जादा हम लोग जिताएंगे तो कि ताहिर भ और रही बाद शलक का ओबर बिरिज उन्होंने दिया खलाई ओबर जो सुल्टानपुर का है यहां से कुणवार वाला उसको दिये और हर जगा जो है ताहिर भाई ने बहुत अच्छा काम दिया तो क्या प्रदेश अध्यक्षारे उनसे आप इस चीज की डिमांड करेंगे इस चीज को हम मानिय प्रदेश अध्यक्षारे जी से डिमांड करेंगे कि ताहिर खा को दिया जाए तुकि ताहिर खा को क्या कहते हैं समाजवादी पार्टी ने इसके पहले यह लड़े क्या कहते हैं सकील भाई लड़े उसमें भी ताहिर भाई बढ़ चलके हिस्चा यहां एक बार मौका मिले और ताहिर भाई को हम लोग जिदाने का कार करें